दोस्तों, आज हम आपके लिए एक ऐसी रेसिपी लेकर आए हैं जिसका सेवन यदि आप कर लेते हैं ना चार दिन भी, आपके शरीर में इतनी ताकत भर जाएगी, क्योंकि ये ताकत का खजाना है, खून बनाने की मशीन है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपके लिए एक ऐसी कमाल की रेसिपी लेकर आए हैं जिसे बनाने में बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं होगी, ना ही कोई ज़्यादा सामान की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही गैस की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए बनाते हैं आज की रेसिपी। आज की रेसिपी बनेगी हमारी इस तरह से। मैंने ये चुकंदर ले ली है बीट रूट से, इसे इंग्लिश में बीट रूट कहा जाता है। मार्केट से आसानी से मिल जाती है। सीजन में दोस्तों हमें इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि इसके बारे में एक कहावत है कि चुकंदर जो है खून बनाने की मशीन है। इससे इतना खून बनता है कि लोगों को डोनेट करना पड़ता है, ऐसा हमने सुना है। तो इस तरीके से आपने बीटरूट लेनी है। बीटरूट जो होती है दोस्तों बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। दोस्तों इसको हमने पहले अच्छे से धो लेना है और इसका छिलका उतार लेना है। दोस्तों जो ये बीटरूट होती है ना, चुकंदर होती है, इसको खाने से बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट मिलते हैं। शरीर में ये हीमोग्लोबिन की मात्रा को बढ़ाती है। हमारी सेहत बहुत ही बढ़िया रहती है अगर हम इसका सेवन करते हैं। आप सैलड के रूप में सेवन कर सकते हैं इसका, लेकिन आज हम आपको कुछ और ही बनाकर दिखा रहे हैं जिसका सेवन आपने फटाफट से कर लेना है। सिर्फ चार दिन में आपको फ़र्क नज़र आएगा। यदि आपके अंदर खून की कमी है तो इससे खून की कमी दूर होती है। ब्लड प्रेशर को कम करना चाहते हैं, ब्लड प्रेशर हाई रहता है, तब आप इसका सेवन ज़रूर करें। और दोस्तों कोलेस्ट्रॉल को कम करने में भी आपकी काफ़ी हेल्प करेगा। महिलाओं और बच्चों के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। अक्सर महिलाओं में खून की कमी हो जाती है, बच्चों में भी, तो इस रेसिपी का वो ज़रूर सेवन करें। शुगर कंट्रोल में करना चाहते हैं उनके लिए भी ये बहुत ही बढ़िया है। और दोस्तों चुकंदर जो होती है वो कैंसर रोधी होती है। कैंसर को ख़त्म करने के गुण भी इसमें पाए जाते हैं। दोस्तों इस तरह से हमने चुकंदर को छील लिया है और इसको छोटे-छोटे पीसीज में काट लेना है, जैसे कि हम ये काट रहे हैं। देखिए दोस्तों, आप काटने से ही आप समझ जाएंगे कि इसमें कितना ये हमारा हीमोग्लोबिन बढ़ा देगा। देखिए मेरे तो हाथ भी ऐसे हो गए हैं काटते काटते इसको, लेकिन घबराए नहीं दोस्तों, ये नेचुरल कलर होता है, ये आसानी से छूट जाता है। ज़्यादा आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बस इसका सेवन करिए। तो इस तरीके से ये छील चुकी है और इसको छोटे-छोटे पीसीज में काट लेते हैं। ये हमने काट लिए हैं छोटे-छोटे पीसीज इसके। अब दूसरी चीज़ लेते हैं, वो भी दोस्तों नेचुरल चीज़ है। ये है दोस्तों आंवला। आंवला भी हमारी हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया होता है। जो लोग मोटापा कंट्रोल करना चाहते हैं वो इसका ज़रूर सेवन करें। और जिनके पेट में गड़बड़ी बनी रहती है, पाचन तंत्र मजबूत नहीं है जिन लोगों का, वो भी इसका सेवन ज़रूर करें। वैसे तो आप आंवले को सुबह पानी में घिसकर सेवन कर सकते हैं। ये जिस भी लिहाज से आप आंवले का सेवन करते हैं ना, आपके लिए बेहतरीन है। हर दिन आप कच्चा आंवला खाते हैं या इसका जूस पीते हैं तो आपके दांत और मसूड़े मजबूत होते हैं और जिन लोगों के सांसों से दुर्गंध आती है वो भी इसका सेवन कर सकते हैं। ब्लड शुगर के लिए भी बहुत बढ़िया है क्योंकि आंवला में क्रोमियम होता है जो कि ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में काफ़ी हेल्प करता है। इसलिए डायबिटीज़ के मरीजों के लिए आंवला बेहतरीन फल है। आंवला दोस्तों जो होता है स्किन को भी डिटॉक्सीफाई करता है, बालों के लिए बहुत ही बढ़िया है। बालों के लिए आप इसको कच्चा भी खा सकते हैं, इसका पेस्ट अपने सिर में भी लगा सकते हैं या फिर आप आंवला, रीठा और शिकाकाई मिलाकर इसका पाउडर भी बना सकते हैं। उससे भी आपके बाल लंबे होंगे, मजबूत होंगे और स्किन को ये ग्लोइंग बनाता है। और जिन लोगों को कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम होती है वो भी इसका सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से हमने लिया है आंवला। आंवले को भी आपने काट लेना है, धोकर धोकर आपने काटना है। एक ही मैं चुकंदर ले रही हूँ यहाँ पर, एक ही मैं आंवला ले रही हूँ। और दोस्तों एक लेंगे, अगली चीज़ लेंगे इसमें और ज़्यादा ताकतवर बनाने के लिए इस रेसिपी को हम ले रहे हैं यहाँ पर एक गाजर। गाजर आपने धो कर लेनी है और इसको छील लेना है, अच्छी तरीके से छील लेना है। छील कर दोस्तों इसके भी हम पीसीज कर लेते हैं इस तरीके से। छोटे छोटे पीसीज में आपने काटना है इनको। गाजर जो होती है दोस्तों वो भी हमारी हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया होती है। गाजर के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा। डाइजेशन पावर को ये बेहतरीन बनाकर रखती है। हार्ट के लिए बहुत बढ़िया है, स्किन के लिए भी अच्छी है और दुर्गंध मुंह से आती है उनके लिए भी अच्छी है। दांतों को मजबूत बनाती है, हड्डियों को मजबूत बनाती है। और जिन लोगों की आंखें कमज़ोर हैं, वैसे कमज़ोर तो आज के टाइम में सभी की आंखें कमज़ोर हैं, तो सभी को ये रेसिपी का सेवन करना चाहिए। आंखों की रोशनी इससे बढ़ती है और ब्लड प्रेशर में भी फ़ायदेमंद है। खाली अगर आप गाजर का भी सेवन करें तो ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। इससे हड्डियों के लिए बहुत ही उपयोगी है। जिन लोगों के जोड़ों में दर्द रहता है वो इसका ज़रूर सेवन करें। तो इस तरह से गाजर को हमने काट लेना है छोटे-छोटे पीसेज में। गाजर कट चुकी है। ये तीनों चीज़ों से हम आज रेसिपी बनाएंगे। दोस्तों तीनों चीज़ें मैंने बारीक बारीक काट ली है इस तरीके से। अब लेना है आपने कोई मिक्सी का जार या फिर आप ब्लेंडर का जार ले लें। इसको हमने डालना है इसमें और इसका पेस्ट बनाना है। पेस्ट तो वैसे नहीं बनेगा, दरदरा सा बनेगा। देखिए जैसे कि हम बना रहे हैं, ये हो गया। बस आपके दो तीन मिनट लगेंगे इसको बनाने में, ज़्यादा टाइम आपको नहीं लगने वाला है। और आपकी हेल्थ इतनी सुधरेगी ना इससे चार दिन में आपको फ़र्क नज़र आएगा। तो इस तरीके से हमने इसका दरदरा सा ये पेस्ट बना लिया है।
अब क्या करना है आपने? आपने लेना है एक कोई बर्तन लें, उसके ऊपर ये छलनी रख दें और उसके ऊपर भी एक कपड़ा रख दें। जैसे पनीर बनाने वाला कपड़ा होता है, मखमल का कपड़ा होता है, वो ले लें। अगर आपके पास ये कपड़ा नहीं है तो आप कोई दुपट्टा ले सकते हैं कॉटन का। तो उस पर आपने ये डालना है, सारा मटेरियल डाल देना है इसका निकाल कर, जो हमने अभी पेस्ट बनाया है, इसको डाल कर दोस्तों, क्योंकि अभी ये सूखा है, अब इसमें थोड़ा सा जैसे हमारा जो मिक्सी का जार है अभी साफ़ नहीं हुआ है अच्छे से, इसमें थोड़ा सा पानी डालकर वो डाल लेते हैं इसमें। और दोस्तों आपने इसको छानना है, छलनी में नहीं छानना है, बस कपड़े में छानना है आपने, ताकि कोई भी अंदर टुकड़ा ना जाए इसका और बच्चे बूढ़े सब पी सकें, क्योंकि बच्चों को दिक्कत होती है इनके टुकड़ों से, तो वो नहीं जाने चाहिए, वो आसानी से सेवन कर लेते हैं अगर आप उनको सिंपल तरीके से बना के दिया जाए। तो इस तरीके से आपने इसको निचोड़ लेना है, सारा पानी इसमें से निकाल लेना है, यानी सारा जूस इसका निकाल लेना है। ये देखिए दोस्तों, जूस तो इसका निकल चुका है सारा। थोड़ा सा और पानी डाल के इसमें, ताकि इसका सारा निकल जाए। इस तरीके से सारा तो फिर भी नहीं निकलेगा, लेकिन इसको फेंकना भी नहीं है, हम इसका यूज़ भी आपको बताएंगे। तो इस तरीके से आपने निचोड़ लेना है। आपने जितना बनाना है उस हिसाब से आप मटेरियल ले लें। तो मैंने ये सारा पानी इसमें से रिमूव कर लिया है। अब इसको एक अलग बर्तन में रख लेते हैं, इस तरह से प्लेट में रख लें। अब इस मटेरियल को आपने कहाँ यूज़ करना है, वेस्ट नहीं करना है इसको भी। इसको दोस्तों आप आटे में डालकर आटा गूंद के उसके पराठे बना सकते हैं, या फिर दोस्तों आप इस मटेरियल को सुखा लें, सुखा कर भी आप दोस्तों दोबारा से इसको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अभी इसमें सारा जूस ख़त्म नहीं हुआ है। तो इस तरीके से आप बना लें, या फिर आप सैलड की तरह खाना चाहते हैं तो इस पर नमक और नींबू लगाकर खा सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों हमें जूस मिल गया है इसका, healthy juice. अब इसे डालते हैं एक गिलास में। गिलास में डाल दिया है। गिलास में डालकर दोस्तों इसको और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए, हेल्दी बनाने के लिए इसमें डाल लेते हैं आधा छोटा चम्मच काला नमक डालेंगे इसमें। जो काला नमक होता है वो भी हमारी हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया होता है। काले नमक से आपका डाइजेशन बेहतर बनता है। जिन लोगों को पेट की समस्या होती है, कुछ भी पेट में दर्द होता है, कब्ज बनी रहती है, उनके लिए बहुत ही बढ़िया इंग्रेडिएंट है काला नमक। काले नमक से मांसपेशियां भी मजबूत होती है, बालों के लिए भी बहुत बढ़िया है काला नमक। और डायबिटीज़ जिन लोगों को है उनको काला नमक लेने की सलाह दी जाती है, पेट के लिए बहुत ही बढ़िया रहता है। और जो लोग वज़न से परेशान हैं, वज़न को कंट्रोल करना चाहते हैं, वो भी काले नमक का ही यूज़ करें। तो देखा दोस्तों, बिल्कुल कम इंग्रेडिएंट से हमारी ये रेसिपी बनकर तैयार है, हेल्दी रेसिपी।
इसको दोस्तों अगर आप चार दिन भी सेवन कर लेते हैं, आपके अंदर इतनी ताकत भर जाएगी, आपके अंदर खून की कमी है वो पूरी हो जाएगी, आपको दवाइयाँ वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप घर में ही आसानी से अपने ब्लड को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आपने बच्चों को भी देना है और ख़ुद भी लेना है। ज़्यादातर औरतों में खून की कमी रहती है, थक जाती हैं थोड़ा-थोड़ा काम करके, वो इस जूस का हर रोज़ सेवन करें। बच्चों को भी दें, जैसे वो खेल कर आते हैं तो उनको बनाकर फटाफट से आप दे सकते हैं इस रेसिपी को। कैसी लगी दोस्तों आज की आपको हमारी रेसिपी? अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। धन्यवाद दोस्तों।